नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। Doctor Saheb के आज के एपिसोड में हम पेट में होने वाली गर्मी के बारे में बात करने वाले हैं। आज समझेंगे कि अचानक से पेट में गर्मी क्यों होने लगती है, इस गर्मी की वजह से अगर दिक्कत आपको महसूस हो तो उसका इलाज किस तरीके से किया जाता है। और ये सब कुछ बताने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं बिहार के सबसे जाने माने फिजिशियन डॉ राजीव रंजन। सबसे पहले सर नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद सौम्या जी।
Doctor Saheb, पेट में गर्मी के बारे में आपने हमें पहले भी कुछ एक बार बताया है, लेकिन आज मैं चाहूँगी आप दर्शकों को ये बताएं कि आखिर ये जो पेट में गर्म होने की समस्या हो जाती है क्यों होती है, इसका इलाज कैसे होगा?
ये पेट में गर्मी जो एहसास है सब्जेक्टिव एहसास है। कुछ लोग, कुछ मरीज़ जलन की संज्ञा देते हैं, कुछ गर्मी की संज्ञा देते हैं। लेकिन सौम्या जी मैं आपको बता रहा हूँ कि रात में अगर पेट में गर्मी ज़्यादा हो रही है, यंग एज है, मान लीजिए कि आपकी उम्र के कुछ लोग जो आ रहे हैं, उसमें अगर रात में पेट में गर्मी हो जाए तो सबसे पहले आपका दिमाग जाना चाहिए कि कोई अंदरूनी तनाव तो नहीं है। क्योंकि मैं बार बार कहता हूँ कि तनाव से आपके आमाशय का, पेट का बहुत गहरा संबंध है, चोली दामन का साथ है। क्योंकि जब भी तनाव होगा तो आपका पेट इफेक्ट होगा, तनाव होगा ब्रेन में, इफेक्ट होगा ब्रेन पर, ये गट पे, पेट पे। तो इसलिए जब जलन होगा, जब जलन होगा पेट में, जब जब पेट में गर्मी का एहसास होगा तो पेट में गर्मी का एहसास आपको तनाव की तरफ भी सोचना चाहिए। दूसरा जो मैं बार बार कह रहा हूँ कि अगर आपने खान पान में कोई गड़बड़ी की, चाहे आपकी जीवन शैली थोड़ी बदली हुई है जिसकी वजह से पेट का पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं, यानी इंटेस्टाइन का मूवमेंट होता है, वो मूवमेंट अगर कमज़ोर हो गया तो एक ब्लोटिंग का एहसास होता है, ठीक से खाना बाहर प्रोपेल नहीं हो रहा है, जो खाना आपका जा रहा है वहीं पर रखा हुआ है, तो उसको आप कुछ कुछ लोग फुलनेस की संज्ञा देते हैं कि पेट भारी भारी लग रहा है, कुछ लोग उसको जलन की संज्ञा देते हैं, कुछ भारीपन या गर्मी का एहसास होता है। तो ये सारी चीज़ें उस वजह से भी हैं। तो जीवन शैली की वजह से, तनाव की वजह से, या नेचुरली जो एक है कि गैस्ट्राइटिस या हाइपर एसिडिटी है, यानी ज़्यादा एसिड बन रहा है, तो उस कंडीशन में आपको एंटासिड का सेवन करना पड़ेगा। अगर एंटासिड के बाद भी अगर पेट में जलन कायम रह गए, भारीपन कायम रह गया, तो आप किसी कुशल चिकित्सक से सलाह लेकर के आगे का रास्ता अख्तियार करें।
जी Doctor Saheb, जैसा कि आपने बताया कि एंटी एसिड इस्तेमाल करनी चाहिए, इसके अलावा अगर ना हो ठीक तो डॉक्टर से मिलें, लेकिन क्या इसके लिए कोई घरेलू इलाज भी है कि खान पान में कोई बदलाव किया जाए या कुछ और ऐसी बातें?
घरेलू इलाज है सौम्या जी, सबसे ज़रूरी चीज़ है कि रात में सोने जाने के पहले आपके डिनर का और सोने का समय में इंटरवल होना चाहिए। आज की इस भाग दौड़ की जीवन शैली में व्यक्ति बिल्कुल बेतरतीब हो गया है। रात में आया बाहर से, ऑफिस से काम करके बाहर से भाग दौड़ करके ग्यारह बजे आया, रात में खाना खाया, ग्यारह बजे खाना खाया, साढ़े ग्यारह में सोने चला गया। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि वो ठीक से वो मूवमेंट नहीं हुआ, फिर स्टार्टिंग जो जो पेट का मूवमेंट होना चाहिए वो स्लगिश हो गया। स्लगिश होने की वजह से आपको गैस की समस्या हो गई। इसलिए रात के खाने और सोने जाने के बीच में, डिनर और स्लीप के बीच में आपका कम से कम तीन चार घंटे का गैप होना चाहिए। ये मानी बात है, घरेलू मैं आपको बता रहा हूँ। अगर ये जीवन शैली में आप सुधार कर लें कि सात बजे शाम को खाना खा लें और ग्यारह बजे सोने जाएं, बिल्कुल आपका बिल्कुल पेट ठीक रहा। रात में सोते समय कोई एक अल्कली का सेवन, कोल्ड मिल्क हो हो जाए चाहे वार्म मिल्क हो जाए, मिल्क का सेवन करें तो इस कंडीशन में आप बिल्कुल ठीक रहेंगे। तो मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि पेट का जीवन शैली से ऐसा संबंध है जिसको एक दूसरे को आप पृथक नहीं कर सकते हैं, पार्थक्य बहुत ही असंभव है। इसलिए दोनों को साथ साथ मिलकर सोचना पड़ेगा, जीवन शैली सुधारनी पड़ेगी। और बाद में तो एंटासिड है ये, बाद में डॉक्टर हैं, बाद में तरह तरह का जो है प्रोटोन पंप इनहिबिटर सब बहुत सारे दवाइयाँ हैं जिसका इस्तेमाल किया जा सकता है।
जी, उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb ने जो बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। इसी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके और क्या सवाल हैं। धन्यवाद।